यह आश्वासन मिला हुआ करीम हम लोगों को 10 से 12 दिन हो गया है कि हमें अभी आवशक्ता नहीं है आवशक्ता होगी तो हम बिटेट करवाएंगे तो मैं आपसे सीधे सीधे सवाल पूछना चाहता हूं कि आपको कव आवशक्ता महसूस होगी जरा हम लोगों को चीज़े लि सब्सक्राइब करें और लगतार आज 10 दिनों से अपनी मांगों को लेकर धरनास्तर पर बैटें इनकी मांग है कि सरकार पत्रता पर इक्षा करा है आई हम इन से जानते हैं पूरे विस्तार रुप से क्या कुछ इनकी मांग है देखिए हम लोगों का मांग है कि सात्वा चरण जो भी सिक्षक भरतिया रही है उससे पहले बीटेट होना चाहिए इसको हिंदी में बिहार सिक्षक पात्ता परिक्षा करते हैं क्योंकि हमारे कुछ भया लोग हैं जो बीटेट का अर्थ नहीं समझ बाते हैं इसलिए हम ल परसों से 2017 से अभी तक एक सिक्षक पात्ता परिक्षा जो कि हर राज में होती है अपनी अपनी राज सरकारे करवाती है वो नहीं हो पाया है उसी का हम लोग का एक मुख मुख्य मांग है 17 के बाद हुआ है नहीं हुआ है 17 के बाद और सरकार को अगर हम लोग बोल रहे हैं हम लोग के बने मांग मांग रहे हैं तो वो कहते हैं कि हमें आबशकता अभी नहीं है अमारे पास योग या बिर्थी है तो मैं सरकार से आपके बिहार इन सोट्स न्यू चैनल के माध्यम से हम पूछना चाह रहे हैं कि आप 2014 में सिक्षक भरती लाए थे उसका 2011 में आपने बिटेट करवाया फिर आप 2019 में सिक्षक भरती लाए जिसके लिए आपने 2017 में बिटेट करवाया और आप फिर से 2022 में सिक्षक भरती लाने जा रहे हैं और वो भी बिना बिहार सिक्षक पातरता प्रिक्षा कराये बगएर ये कहां से उचीत है मैं सरकार से पुछना चाहता हूँ दूसरी बाद अगर 2011 में बिटेट होती है वो बच्चे बिटेट क्वालिफाय करते हैं और सरकार दूसरी तरफ कर रही है कि सिटेट साल में हर साल दो बार होती है हम लोग मान लेते हैं कि सिटेट दो बार होती है और होती भी है इसमें मानने की कोई बात नहीं होती भी है मिला हुआ कडिम हम लोगों को दस से बारा दिन हो गया है कि हमें अभी आवशक्ता नहीं है आवशक्ता होगी तो हम बिटेट करवाएंगे तो इसलिए मुशी पे ये सवाल पूछना चाहरे हैं उनसे कि आपको आवशक्ता कब महशूस होगी आपके बच्चे रो रहे हैं कि आवशक्ता होगी इस समय आपको नियोजन करवाएंगे तो हम तो दूसरा टॉपिक पर बोल रहे थे कि 11 से 11 में सिग्षक्ता परक्षा करवाई उसके बाद 14 में नियोजन लाई 11-14 मतलब जलता है तो होती जब आई है तो हम सौट में ये चीज बोल रहे हैं कि मतलब जो 14 में हुआ फिर 17 में हुआ फिर 19 तक में 19 में अपने उजन लाए 19 तक में जितने सीटेट बिटेट थे वो तो भाग ले लिए वो तो सिक्षक बन गए और फिर भी 50 सार सीट खाली रह गया कब तक हम लोगों का मांग माल नहीं लिया जाएगा जब तक हम लोगों को लिखीत रुप में दे दिया नहीं जाएगा कि हम बिटेट करवाएंगे सेवंत चरंड से पहले तब तक हम लोग यहीं चाहे जो हो सहीद होना परेगा बाद में सहीद हो जाएंगे ऐसे ही बेरोजगार मर रहे हैं तो सहीद होने में क्या जाता है सहीद हो जाएंगे लेकिन बीटेट का मांग यहां से लेके रहेंगे और हम यह रिक्वेस्ट करते है जितने भी पक्स और विपक्स के जो भी नेता हैं, जिनको हम लोग चुन करके सदन में भेजने का काम किये हैं, उन्से हम आगरा करते हैं कि आप लोग कल मांचुन शत्र में कल से हिसा ले रहे हैं अवर हम लोग आपको आसा तित होते हुए ही आपको जिताते हैं तो हम लोग हम लोगा मांघ वहां रखें क्या हम लोग entered multi बैone set when you comply do Peafa देकुर सब जानत हैं को सरकार भी जानती है लेकिन गरांधाज कर रही है तो नजर-अनदाज करें तो उसको तो पता चल जाएगा कि एकता क्या होता है owners dwa ये विए टेदु दिया थे उस्वाड़े में प्राइमिस चरने सकत रभी करेंगे सिर्फ विचार करने का स्वासन मिल रहा है कि ठीक हम लोग करेंगे सिर्फ विचार करने का सब करने के लिए तयार है देखिए जब तक हमारी बात नहीं माने हैं कि हम लोग यहीं डटे रहेंगे हम लोग कि जो भी करना चाहिए कर ले अगर सरकार नहीं माने माने अस्मान सथ मी अते लिग लिगत हुआ др सब्सक्राइब करने के लिए तब क्या करेंगे कोई उपाई नहीं है तो क्या करेंगे सब्सक्राइब करेंगे लेकिन अपनी मांगों की मांगे मानी नहीं जाएगी हम लोग सईद हो जाएंगे आतमधा कर लेंगे लेकिन अपनी मांगों के लिए तब तक हम लोग दरनास्तर पर बैटेंगे और लड़ते रहेंगे ऐसे इन तमाम कबरों के साथ मरसाथ जुड़े रहें तब तक के लिए धन्यवाद